Hello everyone, welcome to Gyan ka Basta. आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं M.Sc 1st Semester के केमिस्ट्री सब्जेक्ट के First Paper Inorganic Chemistry के क्वेश्चन पेपर को, जो कि सेशन 2021 से 2022 के बीच का होगा। ये पेपर जो होगा ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी अर्थात नई शिक्षा नीति पर आधारित होगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं आपके सामने M.Sc 1st Semester का क्वेश्चन पेपर दिया गया है, जो कि सेशन 2021 से 2022 के बीच का है। ये केमिस्ट्री सब्जेक्ट का पेपर है, First Paper जो कि Inorganic Chemistry का होता है। चूँकि ये पेपर जो है ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी पर बेस्ड है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में अब सिस्टम चेंज कर दिया गया है। इसमें जो आपका एग्ज़ाम होगा ये ट्वेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव मार्क्स का होगा और जो 25 मार्क्स है वो आपका इंटरनल एग्ज़ाम होगा जो आपके कॉलेज में कंडक्ट कराया जाएगा। तो रिटन पेपर जो होगा ये 75 मार्क्स का होगा। चूँकि यहाँ पे आपका जो पेपर का मैक्सिमम मार्क्स जो कि बोलते हैं पूर्णांक, वो पहले 100 मार्क्स का हुआ करता था और अब 75 मार्क्स का हुआ है। तो जैसे कि यहाँ पे मार्क्स पूर्णांक कम किया गया है, तो जो आप जाहिर सी बात है यहाँ पर क्वेश्चन भी कम किए जाएंगे पेपर में, और इसकी जो टाइम लिमिटेशन है वो भी कम की गई है। पहले 3 आवर्स का पेपर हुआ करता था, अब ये पेपर जो है टाइम ड्यूरेशन जो यहाँ है यहाँ पे 2 आवर्स की है। तो इस तरह से न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग ये कुछ चेंजेस किए गए हैं आपके पेपर में। पहले ये पेपर 100 मार्क्स का हुआ करता था, अब ये पेपर 75 मार्क्स का होगा। टाइम ड्यूरेशन 3 आवर्स के जगह पे 2 आवर्स की होगी। आइए देखते हैं पेपर में हमें क्या इंस्ट्रक्शन दिया गया है। जैसा कि पेपर सॉल्व करने से पहले हमें उसमें दिए गए इंस्ट्रक्शन को बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ लेना चाहिए। क्या इंस्ट्रक्शन दिया गया है, कितने क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। तो आइए देखते हैं। Attempt the questions from all sections as directed. ठीक है। The candidates are required to answer only in serial order. Serial order में हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए, नियम यही होता है। और अगर वैसे आपको हम ये कोशिश करते हैं कि हमें लॉन्ग क्वेश्चंस जल्दी कर लेने चाहिए क्योंकि उन्हें मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं, पर कोशिश यही रहनी चाहिए कि हर एक क्वेश्चन का जो आंसर है वो एक सीरियल ऑर्डर में दे, सेक्शन वाइज दे। If there are many parts of a question answer them in continuation. तो इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग तो हमें सीरियल ऑर्डर में ही देना चाहिए।
तो देखिए ये पेपर जो है ये तीन सेक्शन में बटा है। फर्स्ट सेक्शन है सेक्शन ए, जो कि वेरी शॉर्ट आंसर टाइप्स के क्वेश्चन कैरी करता है। इसमें हमें वेरी शॉर्ट आंसर लिखना है। वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन में जो हमें इंस्ट्रक्शन दिया है, अटेम्प्ट एनी थ्री क्वेश्चन। यहाँ पे हमें वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन में थ्री क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और जो ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं इनकी जो वर्ड लिमिटेशन है, इसका जो आंसर हमें लिखना है वो पचास शब्दों में लिखना है, फिफ्टी वर्ड्स में। इसी के अंदर आपका आंसर होना चाहिए। फिफ्टी वर्ड्स से सिक्सटी वर्ड्स हो सकता है, बहुत ज़्यादा नहीं लिखना होता है। टू द पॉइंट आपको आंसर लिखना होता है। ये नहीं कि हमने बहुत ज़्यादा लिख दिया तो हमें ज़्यादा नंबर मिलेंगे। जितना बोला गया है उतना ही आंसर लिखना चाहिए, टू द पॉइंट लिखना चाहिए। तो देखिए वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन में जिसमें हमें थ्री क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन दिया है question number A, explain Wahl's diagram for triatomic molecules. Wahl's diagram को हम एंगुलर कोऑर्डिनेशन डायग्राम के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है अगर हम कंपेयर करें लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर से तो ये क्वेश्चन रिपीट किया गया है। अगर आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर चाहिए तो उसकी लिंक हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, आप कंपेयर कर सकते हैं। इससे ये बेनिफिट होता है, पेपर देने से पहले हमें अगर लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व किया है तो हमें क्वेश्चन का पैटर्न पता लगता है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, क्या टाइम ड्यूरेशन होती है, कैसे हमें सॉल्व करना चाहिए, ये सारी जानकारी हमें मिल जाती है। तो आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप चाहे तो देख सकते हैं। तो ये वॉल्स डायग्राम वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए question number B, discuss sigma and pi bonding is square planar complex by constructing a composite molecular orbital diagram for this complex. Next देखिए question number C, determine the symmetry point group of the following. यहाँ पे हमें सिमेट्री को बताना है। यहाँ पे दिया गया है B F three and H two O, इनकी सिमेट्री को बताना है। नेक्स्ट देखिए question number D, write a short note on lanthanide contraction. Lanthanide contraction भी जो है लास्ट ईयर पेपर में पूछा जा चुका है। तो ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो रिपीट किए जाते हैं, तो अगर हम इन्हें तैयार किए रहते हैं तो हमें बेनिफिट हो जाता है, हम, हम ईजिली क्वेश्चन पेपर का आंसर रिप्लाई कर पाते हैं। नेक्स्ट देखिए question number E, What are the factors affecting the stability of metal complex? Metal complex के स्टेबिलिटी को प्रभावित करने वाले फैक्टर्स के बारे में हमें यहाँ पे बताना है 50 शब्दों में। यहाँ पे जो हमारी आंसर देने की लिमिटेशन है वो 50 वर्ड्स की है। तो सेक्शन ए में जो कि वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन थे, यहाँ पे हमें केवल 3 क्वेश्चंस के ही आंसर देने होंगे, वो भी 50 शब्दों में। नेक्स्ट देखते हैं सेक्शन बी में। सेक्शन बी जो है ये शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी करता है और सेक्शन बी से हमें 4 क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और जो आंसर लिखना है वो हमें 225 अर्थात 225 शब्दों में हमें आंसर को रिप्लाई करना है। ये क्वेश्चंस, एक क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करने पे 9 मार्क्स दिए जाएंगे। तो आइए देखते हैं सेक्शन बी में दिए गए इन क्वेश्चंस को, जिसमें से हमें 4 क्वेश्चन को सॉल्व करना है। Question number 2, with the help of VSEPR theory explain irregular geometry of molecules and decrease in bond angle, giving suitable example. VSEPR theory के बेस पे हमें इरेगुलर ज्योमेट्री के बारे में बताना है मॉलिक्यूल्स में, जो कि बॉन्ड एंगल दिया गया है उसके सुटेबल एग्जाम्पल के साथ। नेक्स्ट देखिए question number 3, explain Jahn Teller distortion with suitable example. John Jahn Teller के डिसॉर्टेशन को हमें एक्सप्लेन करना है और साथ ही इसके एग्जाम्पल्स को भी बताना है। Next question number 4, describe the rules relating to the determination of symmetry point groups of the molecules. यहाँ पे हमें सिमेट्री पॉइंट्स ग्रुप से रिलेटेड रूल्स के बारे में बताना है within 225 words. Next question number 5, question number 5 हमें दिया है। क्वेश्चन नंबर 5 जो है वो दो सब पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है। फर्स्ट है write a brief note on the preparation of transuranics elements. यहाँ पे हमें ट्रांसयूरेंस एलिमेंट्स के बारे में बताना है। नेक्स्ट है actinides have greater tendency to form complex than lanthanides, explain. यहाँ पे हमें एक्सप्लेन करना है कि जो लैंथेनाइड्स होते हैं उनमें कॉम्प्लेक्स फॉर्म करने की जो टेंडेंसी होती है वो एज कंपेयर टू लैंथेनाइड्स ज़्यादा होती है, वो क्यों होती है ये बताना है। तो इन दोनों सब क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है विद इन 225 वर्ड्स। नेक्स्ट देखिए question number 6, Describe the limitation of crystal field theory. Crystal field theory के लिमिटेशंस को बताना है। Why is molecular orbital theory preferred over crystal field theory? MOT molecular orbital theory को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है as compare to crystal field theory, क्यों? इसके रीजंस को हमें बताना है 225 शब्दों में। नेक्स्ट देखिए question number 7, derive a relation between stepwise and overall formation construct constants for complex. हमें step wise and overall formation के बीच जो है रिलेशन बताना है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 8। क्वेश्चन नंबर 8 जो है यहाँ पे वो 4 सब पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट दिया गया है, यहाँ पे हमें शॉर्ट नोट्स लिखने होंगे इन चारों पर। बेंट्स रूल, तो बेंट्स रूल भी पूछा जा चुका है लास्ट ईयर के पेपर में। नेक्स्ट है चिलेट इफेक्ट, चिलेट इफेक्ट भी पूछा गया है। Next trans effect and fourth है कैरेक्टर टेबल। तो इस तरह से इन आठों क्वेश्चन जो कि सेक्शन बी से थे, इनमें हमें चार क्वेश्चन के आंसर को रिप्लाई करना है विद इन 225 वर्ड्स। और जहाँ पे भी हमें एग्जाम्पल को बोला है उन एग्जाम्पल्स को भी हमें बताना है, अच्छे से हाईलाइट करना है। इससे आपके मार्क्स बढ़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो Bent's rule, chelate effect important है अकॉर्डिंग टू एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट देखिए सेक्शन सी। सेक्शन सी जो है वो लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी करता है। सेक्शन सी से हमें दो क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है और इसका जो आंसर है वो हमें 475 वर्ड्स में रिप्लाई करना है। एक क्वेश्चन को हमें आंसर करने पे 15 मार्क्स दिए जाएंगे। तो आइए देख लेते हैं सेक्शन सी से इन क्वेश्चंस को। Question number 9, what is molecular orbital theory of metal complex? Metal complex में मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी क्या है? With the help of this theory explain formation of octahedral complex. MOT के हेल्प से ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स को हमें बताना है, एक्सप्लेन करना है विद इन 475 वर्ड्स। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 को जो है दो सब पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है describe the axis of symmetry and plane of symmetry with the with example. Plane of symmetry and axis of symmetry को डिस्क्राइब करना है एग्जाम्पल के साथ 475 शब्दों में नहीं, क्योंकि ये दो पार्ट में डिवाइड है तो इसे आप 475 का हाफ करेंगे, उतने शब्दों में हमें इसको रिप्लाई करना है क्योंकि ये दो सब पार्ट में डिवाइड है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 2 जो कि क्वेश्चन नंबर 10 का सब पार्ट है। Give the application of group theory. Group theory के एप्लीकेशन को बताना है। तो इस तरह से इन दोनों क्वेश्चन को मिला करके आपको आंसर करना है 475 वर्ड्स में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 जो है ये 4 सब पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे हमें discuss the following properties of lanthanides. Lanthanides के इन चारों प्रॉपर्टीज़ को हमें बताना है विद इन 475 वर्ड्स में। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, नेक्स्ट है oxidation states, third magnetic properties and four है formation of coloured complex. Coloured complex के फॉर्मेशन के बारे में बताना है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 11 के इन 4 सब क्वेश्चंस को रिप्लाई करना होगा विद इन 475 शब्दों में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 12 जो कि सेक्शन सी का लास्ट क्वेश्चन है। इसे भी 4 सब क्वेश्चन में डिवाइड किया गया है, बट मैंने बोला इंस्ट्रक्शन को ध्यान से पढ़ना चाहिए। Explain briefly any 3 of the following. यहाँ पे हमें इन चारों में से केवल 3 को एक्सप्लेन करना है, चारों को नहीं। तो फर्स्ट है D pi P pi bonding, next है extraction of uranium, next EMF diagram of actinoids and fourth है इनर्ट एंड लेबियल कॉम्प्लेक्सेस। तो यहाँ पे हमें इन चारों में से केवल 3 को ही एक्सप्लेन करना है विद इन 475 वर्ड्स। तो इस तरह से हमें दिए गए इंस्ट्रक्शन को बहुत ही केयरफुली पढ़ना चाहिए। अगर हम नहीं ध्यान देते तो यहाँ पे हमें इन चारों को सॉल्व करना पड़ता है, चूँकि यहाँ पे 3 को ही सॉल्व करना है। तो इस तरह से सेक्शन सी से हमें केवल 2 क्वेश्चन को ही सॉल्व करना है विद इन 475 वर्ड्स। सेक्शन बी में हमें जो है सॉल्व करना है इन क्वेश्चन को 225 वर्ड्स में 4 क्वेश्चंस को हमें सॉल्व करना है। एंड सेक्शन ए जो कि वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस कैरी करता है, यहाँ पे हमें 3 सब क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। जो यहाँ पे वर्ड लिमिट है वो 50 वर्ड्स है। तो इस तरह से हमें क्वेश्चन पेपर को दिए गए इंस्ट्रक्शन के साथ बहुत ही ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए और सॉल्व करना चाहिए। तो इस तरह से ये 2022 का केमिस्ट्री का क्वेश्चन पेपर था।
आशा है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा और केमिस्ट्री के इन क्वेश्चन पेपर के प्रैक्टिस सेट के लिए आप लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर भी देख सकते हैं, जिसके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड की है। Thank you for watching my video guys. Please like, share and subscribe this channel.